इस फेस्टिबल सीजन मार्किट दिया नकली मिठाईया नू ना करो कार्दे विच लेंदी जल्दी और कार्दे विच बनाओ सूपर सौफ्ट एंट टेस्टी मिठाई काजु कतली बर्फी दर टेक्ट्ट्र देख रहे हैं तुसी किन्नी वदिया है और इस नू देख के कोई भी नहीं कहेगा कि तुस इस मिठाईय नू कार्दे विच बनाया है बहुत जदा असान है और मार्केट दे विच तानू एक काजु कतली जो है आट सो दो हजार रुपे किलो तक मिल दी है बट कार्दे विच आज इस नू बनाके त्यार करांगे सिर्फ तीन चीजा देनाल बहुत जदा असान है बनाना और नकली मिठाईया तो बचो क्योंकि सिहत खराब ओंदी है सब दी नकली मिठाईया देनाल और फैस्टिवल सीजन दे विच खास काके मिठाईया दे विच बहुत जादा नकली मिठाईया मिल दिया है और तुसी प्लीज ओना मिठाईया नो ना करो और कर दे विच साफसुती चीज बनान दी कोशिश करो और कितना है भी काजु नोगा पाफ पीशना है इन्हों पाइड Unknown गार भॉह जायी जाएगा और काजु ने विच्पमनाओं प्राइगे उरा कोईbury दिशने और के आखने मेंसी। कितने विच्पक्राइब ए भॉड़ साथ 15- 15-15 तोफ साचिय। इस दिखेना बनाके काजु नो अपा पीस लेया है और नाली अपा उनने चानना है और चानन तो बाँ जो भी छोटे-छोटे टुकडे बचनगे उननों अपा दुबारा तो चान लवांगे फेट पीस के अपा उनन चान लवांगे सारे काजु नो इसे दिक के पीस के अपा छान लिया है काजु तेयार है पाउडर और हूने थे लेनी हाँ आपा शुगर शुगर मैं यह थे ले रहे हैं 200 ग्राम काजु है ता मैं उस दे वेच ले रहे हैं 200 ग्राम शुगर यानि की चीनी ले रहे हैं 200 ग्राम इरेशो जो है परफेक्ट है काजू दी बरफी दिले 200 ग्राम काजू देवेच 200 ग्राम शुगर शुगर नो आड़ करांगे पैन देवेच शुगर जो सी 1.5 कप चीनी सी नाप के अगर लवो ता इस देवेच अधा कप जो है पानी आड़ करांगे क्योंकि बहुत जादा चाशनी जो है सानों नहीं चाहिए वे इस जी के नल चाशनी नो पापकन देले रखना है प्रॉपर चाशनी नो पकाना है मिक्स कर दे रहांगे चाशनी नो आनना ताकि जो चीनी है शुगर है और प्रॉपर पानी दे वीच कूल जाए और साड़ी चाशनी जो है बनना शुरू हो जाए अगर चाशनी ताड़ी चीनी गंदी है तथ उसी इस टाइम ते इस दे उपर एक दो चमज दुद पाके उसनों चाशनी नो साफ कर सकते हैं मेरी जो चीनी है शुगर है बिल्कुल साफ है तो मैंनों चाशनी नो साफ करने जुरूत नहीं है तो चेक करें हां हलका तार बनना चाहिदा है चाशनी दे वीच और साड़ा शुगर सिरफ जो है रेडी है और एथे आपा एड़ का रहे हां एक चमज गुलाब जाल तुसी लाइची पाउडर भी आड़ कार सकते हो बट काजु कतली दे वीच गुलाब जल्दा फ्लेवर बहुत वधिया लगदा है अगर तुसी हले तक चैनल नो सब्सक्राइब नहीं किता है तब प्लीज सब्सक्राइब दा कार वर्ड और मैं थे एक चमज एड़ किता है देसी क्यों इस रेसिपी दे विच या इस बर्फी दे विच बहुत जादा क्यों नहीं लगदा है जादा तो जादा दो या तिन चमज बस इस दे विच ए बर्फी जो हो बन जान दी है और तुसी एदा दिया वद्या वद्या रेस्पी अगे भी दा कॉर्वर्ड ते देख दे रहोगे तो इससे लई प्लीज सब्सक्राइब दा कॉर्वर्ड और बेल आइकन प्रेस करना ना पूलना सब्सक्राइब तुसी देख सकते हैं संगना होना शुरू हो चुक्या है और इस टे ते असे गैस नों बंद कर दा मांगे और इस नों हीला हीला के पहला आपा थोड़ा ठंडा कर लवांगे तो मिक्स्टर भी ठंडा हो चुके है और इस देख लाम आगे थोड़ा सारे मिक्स्टर नो अगर गोली जो है बननी शुरू हो चुकी है इस ता मतलब सड़काजू जो मिक्स्टर है और बर्फी वसे प्रॉपर वध्या तीके नल कुक हो चुके है तो बटर पेपर ते हलका जया क्यों लगा के इस देख अपना जो मिक्सर सी उनो अपा पा देता है और इस तीके नल करची दी मदर दे नल अपा एनू सारे नो हिला हिला की ठंडा करांगे अगर तुसी इस तीके नल स्पैचुले नल नहीं करना चांदे तब बटर पेपर नल इस तीके नल सारी तरफो हिला के इनू अपा कर लेना है जिस तीके नल आटा होंदा है और इस तीके नल अपायादा जो डो है वो प्रॉपर कठा कर लेना है इस तो तुसी हाथ नल नहीं कर पागए क्योंकि इस त्रेम ते गरम है और इस त्रेम ते हाथ नल नहीं हुएगा सो इसे के नल हिलान दे नल सड़ जो आटे वरगा डो है काजुदा ओ त्यार हो चुक्या है तुसी देख सकते हो प्रॉपर वद्याती के नल गोला बान चुक्या है काजुदा सो इकठा हो गया Mixer उन्हें अपर रखांगे बटर पेपर और य्जठे उपर एक होर बटर पेपर लगाँगे और उन्हें अपर बटर पेपर देशेब देना है इस रिके नल एक होर बटर पिपर लगाके यह नू अपा प्रॉप पर तरीके नल वेल लेना है वेल लेना लपा यह नू वेल लमांगे तुसी चाओ तो सिद्धा भी वेल सक दियो तक कि वेल न जो है बर्फीदे विच चिप के न सारी दरफ हूँ अपा बर्फी नू प्रॉपल वेल लमांगे तक कि जो साइज है बर्फीदा व सारी तिक न प्रॉपर जो है बराबर हो जैए शेग तो तो कितोय देख सक्कादिली안 अएग्युन प्रॉपर उपर लगा देना हैं चांडीदा बर्ग यानिकर ऑनकि सिल्वर बर्च यह ने उपर लगा दावागे क्यूंकि मेला सब्लंग कर दो एगा बर्च पेथित सारी ग cultura पर आपको देना इस से के ना सिधा कर लागे क्योंकि किसे के ना करना सब्सक्राइब पीसिस कटन देवेच असानी डबेगे इस एक देना सारे जो पी साइड्स है अपानों निकालता मागे और जो साइड्स भचन गया तुस्तुर इसनों दुबारा तो इकठा करके गोला बन इसनों वेलने देने लिएव लोगो तुसी अगेन इस पीसिस जो है उसनों काट कर लोगे तो सारा आपस साइड्स निकालके बर्फी नुपास सिधा कर लिया है और हून इस चिकेनल लंभी लंभी लाइन्स लगानी है बर फीची आप करने हैं तुसी पीसी किसी भी शेब बट में जो काजू पतली पीसी से और डायमंड शेप देविच काट होंदे हैं तो उसे ठीके ना लपा पहले सिध्या लाइन लगांगे फिर इसमों तीछी आ लाइन लगाके अपाइस दे डायमंड शेप देपीसी काट कर लबांगे सो तो इसी देख सक देओ प्रॉपर वधे अतीके नाल साड़ी काजू कतली जो हैं बहुत वधिया लगई है और खान दे वीच बहुत सथा चेस्टी ई मैं जो साइट सी नाल देना में असाउ काके भी चकी ते हुआ बहुत वधिया वणी है इसे केनल साधी आज दी जो रेसिपी है काजु कतली वो बिल्कुल रेडी है और मैं इसे उपर थोड़ा सारा गुलाबदे जो सुक्के हुई गुलाबदे पत्ते आंदे है रोस पेटर्स उसनों भी मैं इसने डाल डेकोरेट करांगे इसनों सबसाधी बर्फी प्रॉपर वद्या तीकेनल बांचुके और टेक्स्टर देख सकते तुसी इस दा बिल्कुल सॉफ्ट बनी है और कोई भी इसनों नहीं कहेगा कि तुसी इस बर्फी नों कार्दे वीच बनाया है आम शौर हर किसे को लो तानू तारीफ सुनन लहीं मिलेगी सो इस बर्फी नों कार्दे बनाओ और मिलावती मिठाईया इस वरी ना लेक्के आओ और अपनी सेद्धा और अपनी फैमिली दी सेद्धा प्रॉपर ख्याल रखो अगे भी इससे तीके नल वदिया वदिया रैस्पीस जो है तड़ेबस से लेके आंधे रवांगे और प् इस बर्फी नों बनाओ और अपना ख्याल रखो और अपना फेस्टिवल इंज्वाए करो और कर देविच वदिया वदिया चीजा बनाके सब्दी तारीफ पाओ आगे भी एद्धा दी रैस्पीस लेके आंदे रहांगे और नेक्स रैस्पी लिए देखते हो दा कॉर्वल थैंक यू